Suzuki Gixxer 250 में मुझे और क्या-क्या चाहिए? Suzuki Gixxer 250 and Gixxer SF 250 दो बहुत ही बेहतरीन मोटरसाइकिल है और इनमें बहुत सारा पॉजिटिव पॉइंट्स है, नेगेटिव पॉइंट्स बहुत ही कम है। आप बहुत कीनली ढूँढने जाओ तो आपको कुछ नेगेटिव पॉइंट्स दिखाई दे सकता है, पर बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट्स के भीतर भी मुझे कुछ चाहिए होगा इस मोटरसाइकिल को अपनाने के लिए, इस मोटरसाइकिल को और बेहतरीन रूप में देखने के लिए। मेरे दिमाग में कुछ है जो अगर Suzuki की तरफ से मुझे मिल जाए इस मोटरसाइकिल में तो चार चांद लग जाएगा। पॉइंट नंबर वन, डिज़ाइन। इसका जो डिज़ाइन Suzuki की तरफ से बनाया गया है, मतलब कि Suzuki Gixxer 250 naked and Gixxer SF 250, ये जो वर्जन बनाया गया है Gixxer 250 का, दोनों ही एक बेहतरीन डिज़ाइन का मोटरसाइकिल है। खास करके Gixxer naked 250 जो है ये एक नियो यूरोपियन डिज़ाइन का मोटरसाइकिल है, पर मुझे कहीं ना कहीं ये डिज़ाइन थोड़ा सा खाली खाली लगता है। मुझे लगता है कि कुछ और एलिमेंट शायद उसमें होना चाहिए था, कहीं पे कुछ खाली खाली सा दिखता है मुझे। मुझे ऐसा लगता है कि एक बहुत पुराना एक मोटरसाइकिल के ऊपर जैसे एक बोट लटका दिया हो, साइड से देखने में कभी-कभी ऐसा लगता है मुझे। ये डिज़ाइन बहुत ही बेहतरीन डिज़ाइन है, पर मुझे कहीं ना कहीं ये डिज़ाइन खाली खाली सा लगता है। आप यामाहा एफ जी टू फाइव का डिज़ाइन देख लीजिए, आप के टी एम का डिज़ाइन देख लीजिए, इसमें जो डिज़ाइन लैंग्वेज है थोड़ा सा भरा भरा सा लगता है, पर Gixxer 250 में जो डिज़ाइन दिया गया है इसमें थोड़ा सा खालीपन है। अगर Suzuki डिज़ाइन लैंग्वेज को और एक बार रिवाइज कर दें, अगर ये संभव हो अगले एडिशंस में, तो हो सकता है इसका लुक और भी बेहतर हो जाए, चार चांद लग जाए। सेकंड जो पॉइंट के बारे में हम बात करना चाहेंगे वो है स्लीपर क्लच। Gixxer 250 एक बेहतरीन मोटरसाइकिल है, इसका gearing system, engine, cooling system सब कुछ बेहतरीन है, टॉप नॉच है, क्लास लीडिंग है। इसमें कोई नेगेटिव पॉइंट्स निकालने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। पर इन सब के भीतर एक चीज जो मुझे लगता है, मुझे खटकता है, स्लीपर क्लच। इस मोटरसाइकिल में स्लीपर क्लच का इंट्रोडक्शन नहीं किया गया है। अगर Suzuki इसमें स्लीपर क्लच इंक्लूड कर दे तो ये मोटरसाइकिल बेहतर से बेहतरीन हो जाएगा। हाई स्पीड में इसका यूजेबिलिटी, यूज़र एक्सपीरियंस और बेहतरीन हो जाएगा। इसमें सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आता है, इसमें Dual Channel ABS आता है, इसका ब्रेकिंग सिस्टम बहुत ही बेहतरीन है, इसका gear ratio, gearing system, power distribution बहुत ही बेहतरीन है, लीनियर है, एकदम टॉप नॉच है। पर इसके साथ अगर Suzuki अपने Gixxer 250 एंड SF 250 में स्लीपर क्लच का इस्तेमाल कर दें तो Gixxer 250 एंड Gixxer SF 250 में चार चांद लग जाएगा, ये बेहतरीन मोटरसाइकिल बन जाएगा।
थर्ड जो पॉइंट के बारे में हम बात करना चाहेंगे वो किसी किसी के लिए एक बहुत ही माइनर सा पॉइंट हो सकता है, पर मेरे लिए ये एक पॉइंट है और बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, वो है side stand engine cut off system. आप यामाहा एफ सी टू फाइव में देख लीजिए, अपाचे में देख लीजिए और बहुत सारे मोटरसाइकिल्स में आप ये देख सकते हैं कि साइड स्टैंड के साथ एक engine कट ऑफ स्विच लगाया जाता है। ये एक सेफ्टी फीचर है और मेरे हिसाब से ये एक ज़रूरी सेफ्टी फीचर है। Suzuki Gixxer 250 and Gixxer SF 250 एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही पॉलिश्ड मोटरसाइकिल होते हुए भी ये छोटा सा पॉइंट शायद Suzuki ने स्किप कर दी है। हो सकता है कि अगली एडिशन में या अगली रिवीजन में ये उसमें इंक्लूड हो जाए, पर Suzuki की तरफ से ये एक बहुत ही बेहतरीन इंक्लूशन होगा अगर Suzuki अपने Gixxer 250 and Gixxer SF 250 में side stand engine cut off switch का इंक्लूशन कर दें। फोर्थ जो पॉइंट के बारे में हम बात करना चाहेंगे वो है colour option. Suzuki Gixxer 250 and Gixxer SF 250 ये दोनों ही वेरिएंट जो है ये सिर्फ दो कलर ऑप्शन में अवेलेबल है, एक है सिल्वर और एक है black with matte finish. Silver matte finish and black matte finish. Silver जो है ये सिल्वर एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन है और जो ब्लैक है ये सिर्फ ब्लैक में ही दिया जाता है, ब्लैक में ही मिलता है। और एक मोटोजीपी एडिशन आता है ब्लू कलर का, बस यही तीन ऑप्शन अवेलेबल है। पर अब यामाहा एफ सी 250 में देख लीजिए, कलर ऑप्शन में ये क्लास लीडिंग है, 5 कलर ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है। ये यामाहा के तरफ से एक बहुत ही बेहतरीन ऑफरिंग है। अगर Suzuki अपने Gixxer 250 and Gixxer SF 250 में और कुछ कलर ऑप्शन अवेलेबल करा दें तो ये बेहतरीन काम हो जाएगा। फिफ्थ जिस पॉइंट के बारे में हम बात करना चाहेंगे वो है इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल। इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल जो है ये एक बेहतरीन इंस्ट्रूमेंट कंसोल है, वेल लेड आउट है, सारा कुछ इंफॉर्मेशन जो एक नज़र में आपको चाहिए होता है राइडिंग के वक्त वो सब कुछ इसमें मिल जाता है, सब कुछ प्रॉपरली डिस्प्लेड है। पर मुझे लगता है अगर ये डिस्प्ले पैनल थोड़ा सा और बड़ा होता, मतलब कि यामाहा एम टी फिफ्टीन या यामाहा आर वन फाइव वी थ्री जैसा होता, अगर उतना बड़ा और उतना ज़्यादा विजिबल और बोल्ड अगर उसका डिस्प्ले कंसोल होता तो बेहतरीन काम हो जाता, तो चार चांद लग जाता। तो ये जो पांच पॉइंट के बारे में हम अभी बताएं कि Suzuki Gixxer 250 and Gixxer SF 250 में मुझे ये पांचों चीज़ अगर मिल जाए तो चार चांद लग जाए, मैं एकदम खुश हो जाऊंगा, मैं दोबारा नहीं सोचूंगा कि मुझे दूसरा मोटरसाइकिल लेना है कि नहीं। क्योंकि Suzuki Gixxer 250 जो है ये एक class leading top notch quality का मोटरसाइकिल है, जिसके क्वालिटी के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ Suzuki के द्वारा नहीं किया गया है।
ये आपको मोटरसाइकिल के ऊपर बैठते ही, मोटरसाइकिल को देखते ही पता चल जाएगा कि क्वालिटी में Suzuki ने इसके साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। पर इसमें अगर ये पांचों पॉइंट, मतलब कि थोड़ा सा और भरा भरा सा डिज़ाइन, एक स्लीपर क्लच, एक side stand engine cut off switch और थोड़ा सा कुछ कलर ऑप्शन और एक बड़ा सा मीटर कंसोल अगर हमको मिल जाए, अगर Suzuki ये इसमें इंक्लूड कर दे, ये सारा फेरबदल कर दे, तो Suzuki Gixxer 250 and Gixxer SF 250 सबसे ज़्यादा बिकने वाला मोटरसाइकिल में गिना जाएगा। तो दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए let's talk with Chandan. नमस्कार।